Hello everyone, welcome to my channel Education Hub. आज एक नया वीडियो आएगा, ये रिक्रूटमेंट के थ्रू होगा कि हरियाणा गवर्नमेंट ने जो रिक्रूटमेंट डाला था 2020 में, इसी साल फरवरी में, उन्होंने उसके एप्लीकेशन फॉर्म्स की जो फिलिंग करने की डेट थी वो एक्सटेंड कर दी है और हम उसी के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। मैं आपको कंप्लीट बताऊंगी कि एज एज वाइज क्या है और कितनी क्वालिफिकेशन मांगी है और कहाँ तक डेट एक्सटेंड की है, कैसे हम फिल फॉर्म कर सकते हैं। आप पूरा देखिएगा वीडियो। हाँ जी, तो हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल notification आ गया है, उन्होंने एक्सटेंड कर दिया है डेट को और उसी के बारे में आज बताया जा रहा है कि सबसे पहले अगर आपको जानना है तो पहले तो ये वीडियो देख लीजिएगा, आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अगर फिर भी अगर आपको अपनी और कोई क्यूरी रहती है तो उसके लिए गूगल में सीधा डालिएगा कि रिक्रूटमेंट 2020 hssc के द्वारा जो रिक्रूटमेंट दी गई है, और फर्स्ट ही ऑप्शन में आपको ऐसा कुछ इंटरफेस मिलेगा और फर्स्ट ऑप्शन में चले जाइए जहाँ पर लिखा हुआ है click here for eleven three seven vacancies detail, last date twenty four three twenty twenty extend to seventeen April 2020। फिर ये आ जाएगा, ये ऑफिशियल वेबसाइट है हरियाणा बोर्ड की, ये जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। पोस्ट डेट जब इन्होंने दी थी तो ये दी थी थर्टीन टू ट्वेंटी ट्वेंटी, तेरह फरवरी 2020 को यह पब्लिश हुआ था और लास्ट अपडेट थी twenty seventh of March. Total vacancies हैं इलेवन थर्टी सेवन, ग्यारह सौ सैंतीस वैकेंसी हैं इसमें और ये अलग-अलग पोस्ट के लिए हैं, देख लीजिएगा। ब्रीफ नोटिफ इंफॉर्मेशन में दिया हुआ है कि Haryana staff selection commission hssc has given a notification for the recruitment of Naib Tehsildar, election Kanungo, work supervisor, electrician and other vacancies. काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं इसमें, वेरियस वैकेंसीज हैं। Haryana staff selection commission hssc advertisement number एक दो हज़ार बीस, ज़ीरो एक दो हज़ार बीस, वेरियस वैकेंसीज ट्वेंटी ट्वेंटी। और यहाँ से देख लीजिएगा कि इन्होंने कैटेगरीज ऑफ पोस्ट यहाँ पे सीरियल नंबर डाला है कैटेगरीज का one two twenty five twenty six thirty one thirty three thirty four से फोर्टी टू तक। और इसमें मेल अगर फीमेल की बात करें तो एक सौ पचास रुपये लगेंगे मेल फीमेल के। अगर कोई हरियाणा से रेजिडेंशियल है महिला, मतलब अगर हरियाणा की निवासी है तो पिचहत्तर रुपये लगेगी उसकी फ़ीस। और एस सी बी सी के लिए जो एस सी बी सी के हैं, ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट्स हैं, उनकी मेल की थर्टी फाइव और फीमेल की eighteen. For serial number three to twenty four, twenty seven to thirty, thirty two, इस सीरियल नंबर के लिए सौ रुपये लगेंगे मेल फीमेल के, अगर कोई आउटसाइडर फीमेल है तो। और रेजिडेंशियल है तो पचास रुपये, male female S C B C male के पच्चीस रुपये और फीमेल के तेरह रुपये। ई चलान कर सकते हैं हम, नेट बैंकिंग से अपनी फ़ीस कटा सकते हैं। इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं वो देख लीजिएगा, डेट्स ऑफ पब्लिकेशन जिसके लिए वीडियो बना है, बारह फरवरी को ये पब्लिश हुआ था। Starting date of apply online के लिए तीन मार्च को ये खुल गया था, तीन मार्च से हम कर सकते थे। फिर ये चेंज हुआ सत्ताईस मार्च तक और लास्ट डेट ऑफ अप्लाई चौबीस तीन दो हज़ार बीस बाय मतलब बारह बजे तक हम चौबीस मार्च तक ये भर सकते थे, लेकिन एक्सटेंड कर दिया गया है अब सत्रह अप्रैल तक कर दिया गया। अगर किसी ने नहीं फॉर्म फिल किया है तो आप जाके फिल कर सकते हैं, सत्रह अप्रैल तक एक्सटेंड कर दिया है डेट को। Last date for deposit of fees सत्ताईस तीन दो हज़ार बीस से एक्सटेंड कर दिया है बाईस चार दो हज़ार बीस तक। आपकी जो फीस कटाने की जो तिथि रहेगी, जो डेट रहेगी, वो रहेगी बाईस अप्रैल तक। एज लिमिट की बात करें तो सभी जो हमारे स्टेट लेवल के जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनकी जो एज क्राइटेरिया होता है वो फोर्टी टू इयर्स होता है। तो सत्रह से बयालीस साल एज लिमिट है इस फॉर्म के लिए। Age relaxation is admissible as per rules. जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। जो नॉर्म्स होते हैं जैसे हैंडीकैप वगैरह, जो दिव्यांग लोग होते हैं या फिर जो शेड्यूल कास्ट के एस सी बी सी जो लोग होते हैं उनको कुछ रिजर्वेशन दी जाती है एज रिलैक्सेशन में। नायब तहसीलदार की छः पोस्ट हैं, ग्रेजुएशन मांगा है। इलेक्शन कानून की इक्कीस पोस्ट है, ग्रेजुएशन मांगा है। वर्क सुपरवाइज़र की 117 पोस्ट है, मैट्रिक मांगा है और आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए। फिर नीचे चलेंगे, फिर यहाँ पे देखेंगे हम स्टोर कीपर, यहाँ पे देखिएगा स्टोर कीपर की 15 पोस्ट हैं, यहाँ पर मैट्रिक मांगे हैं इन्होंने, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए। सुपरवाइज़र के लिए 12 पोस्ट हैं, मैट्रिक विद हिंदी संस्कृत एक चीज़ इलेक्टिव होनी चाहिए और आईटीआई का डिप्लोमा होना चाहिए। इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पे मांगी है ग्रेजुएशन 32 पोस्ट हैं। और आगे चलेंगे तो सेक्शन ऑफिसर के लिए जस्ट इसके नीचे देखिए, सेक्शन ऑफिसर के लिए यहाँ पे कॉमर्स ग्रेजुएशन मांगी है, बीकॉम होनी चाहिए आपकी, पाँच पोस्ट हैं। और फिर नीचे आ जाइए अकाउंट अकाउंट्स कलर की इलेवन पोस्ट हैं, बैचलर डिग्री होनी चाहिए और पीजी कॉमर्स मतलब master in degree, bachelor degree हो, बीकॉम हो या फिर पीजी हो आपके पास, पोस्ट ग्रेजुएशन हो। स्टोर कीपर की तीन ही पोस्ट हैं, ग्रेजुएशन मांग रखी है। स्टोर कलर की सिक्स पोस्ट हैं, टेंथ मांग रखी है। और नीचे आ जाइए फिर अकाउंटेंट असिस्टेंट के लिए इन्होंने बीकॉम मांगा है, ग्रेजुएशन विद मतलब कॉमर्स, बीकॉम जिसे बोला गया है। नीचे आ जाएंगे तो टीजीटी पंजाबी के लिए इन्होंने बीए डीएलएड या BA BEd senior secondary, TGT के लिए हमेशा बीए बीएड ही मांगते हैं, लेकिन उन्होंने बीए डीएलएड भी मांग रखा है। अगर किसी ने बीए और जेबीटी किया हुआ है, खाली बीएड नहीं किया हुआ है तो वो एलिजिबल होगा। This is the most important thing in this here vacancy.
फार्मासिस्ट के लिए 25 पोस्ट हैं, tenth plus two with science, plus two होनी चाहिए साइंस के लिए 25 पोस्ट हैं, भर सकते हैं अगर किसी को भरना है तो। लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए 28 पोस्ट हैं, प्लस टू मांगा है, लेबोरेटरी का टेक्नीशियन डिप्लोमा होना चाहिए आपके लिए। अप्लाई करने के लिए सीधा ये लिंक दिए हुए हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन जाके ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ से ओपन कर सकते हैं। आ, मैं फिर बाद में ओपन करूँगी, पहले ये पढ़ लेते हैं। नेम ऑफ the post, तो ये कैटेगरी 15 की जो पोस्ट है वैकेंसी कैंसिल कर दी गई है उनकी। और हाँ जी, और ये जो ऑफिशियल वेबसाइट से जो उन्होंने अपनी वेबसाइट पर ऑफिशियल notification डाल रखा है, पब्लिक नोटिस डाल रखा है, थोड़ा उसको भी रीड कर लेते हैं। वैसे मैंने आपको वीडियो में बता दिया है कि डेट एक्सटेंड हो गई है, लेकिन फिर भी अगर किसी को ऑफिशियल notification देखना है तो उसके लिए है ये Haryana staff selection commission, base number सड़सठ सत्तर, सेक्टर दो, पंचकुला, एक सौ चौंतीस एक सौ इक्यावन। फ़ोन नंबर ये है और वेबसाइट लिंक ये है, आप जाके देख भी सकते हैं। पब्लिक नोटिस है ये। Reference Haryana staff selection commission advertisement number एक दो हज़ार बीस डेटेड बारह दो दो हज़ार बीस को पब्लिश हुए थे, which was publish in various newspaper and also available in the H S S C website. Newspaper में भी और वेबसाइट पर भी इन्होंने दिया हुआ था। Triple W W W W H trip H double S C dot com in wide which online application form were invited for the various post of various department. It is notified where the information of all concerned that online applicants, इन्होंने कहा है कि जो भी ऑनलाइन एप्लीकेंट्स हैं जो ऑनलाइन फॉर्म डालना चाहते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर एक दो हज़ार बीस के लिए, will now fill up through the U R L address. आप अब फिलअप कर सकते हैं। That is, this is the requirement portal है ये। आप यहाँ पे जाके अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। Accordingly the candidate may now apply online against advertisement number this एक दो हज़ार बीस through U R L address that is W W W requirement portal in advertisement number एक दो हज़ार बीस H T M L from सत्ताईस तीन दो हज़ार बीस। पहले सत्ताईस मार्च थी इनकी आ, मतलब क्लोजिंग डेट, अब इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। इसी के लिए हम वीडियो देख रहे हैं कि 27 मार्च से 17 अप्रैल तक एक्सटेंड हो गया है। और अब जो डिपॉजिट फीस करने की जो डेट थी वो 22 अप्रैल हो गई है। The other terms and condition of advertisement number एक दो हज़ार बीस will remain the same. बाकी जो टर्म्स एंड कंडीशन है लाइक एजुकेशन क्वालिफिकेशन है या फिर एप्लीकेशनल फ़ीस है, वो सेम रहेंगी आपकी पे स्केल वगैरह। और आप इस वेबसाइट से जाके ये ऑफिशियल notification देख सकते हैं। तो यही था, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।